जय हिंद। कक्षा 10 के सभी विषयों के यूपी बोर्ड ने यहाँ पर मॉडल पेपर जारी कर दिया है। देख लीजिए यहाँ पर लिखा हुआ है 2022-23 सत्र। ये आपके सभी विषयों के मॉडल पेपर जारी कर दिया गया है। और अब जो 20 नंबर के बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे ये आपके ओएमआर सीट पर आपको भरना होगा। सभी विषयों में, चाहे इसमें हिंदी हो या इंग्लिश हो या मैथ हो, सभी सब्जेक्ट के आपको ओएमआर सीट में ये 20 नंबर के बहुविकल्पीय प्रश्न आपको भरने होंगे। इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा जो हिंदी का होगा पेपर ये कैसा आएगा, कहां पर कितने नंबर के कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और हल करके भी बताऊंगा, सॉल्यूशंस के साथ बताऊंगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर अच्छे तरीके से आपको पढ़ लेना है। क्या लिखा है यहाँ पर, 70 नंबर का पूर्णांक होगा, पहले भी था। उसके बाद में 3 घंटा 15 मिनट टाइम होता है, पहले भी था। उसके बाद में लिखा प्रारंभ के, यहाँ पर क्या लिखा है, प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं। उसके बाद में लिखा प्रश्न पत्र 2 खंड आ एवं खंड बा में विभाजित होगा। उसके बाद में जो खंड आ होगा इसमें क्या है, बहुविकल्पी प्रश्न होंगे। कौन से होंगे, ये जो खंड आ होगा इसमें बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, जो सही विकल्प का चयन करेंगे। उसके बाद में ओएमआर सीट पर नीले और काले बॉल पॉइंट पेन से ही विकल्प के गोले को पूर्ण रूप से काला करें। ये आपको करना होगा। मतलब आपके देखो चार ऑप्शन होंगे, ए होंगे, उसके बाद में बी होगा और सी होगा और डी होगा। इसमें से आपको एक ही ऑप्शन ऐसे गोला करके और उसके बाद में काले पेन से या फिर नीले पेन से ऐसे आपको उसको अच्छी तरीके से भरना होगा। ये ओएमआर सीट पे होंगे। उसके बाद में आगे क्या लिखा है, जो खंड आ होगा इसमें क्या है, जो बहुविकल्पी प्रश्न है। कौन से, ये खंड आ में बहुविकल्पी प्रश्न होंगे जो एक एक नंबर के होंगे। उसके बाद में खंड आ में प्रश्नों के हल करने हैं तो 1 घंटा, खंड बा के प्रश्नों को हल करने के लिए 2 घंटे टाइम होगा। उसके बाद में प्रत्येक प्रश्न उसके सम्मुख अंक निर्धारित दिए गए हैं। तो समझ में आया, मतलब 1 घंटे के लिए आपका क्या होगा, जो 1 घंटा होगा ये बहुविकल्पी प्रश्न आपको हल करना होगा और 2 घंटा टाइम के लिए आपको लिखित आपको कॉपी में भरना होगा। उसके बाद में यहाँ पर खंड आ से शुरू होते हैं, ये आपको ओएमआर सीट में आपको भरना होगा। तो पहला प्रश्न क्या है यहाँ पर, पहला प्रश्न है और आपको हल करके भी बताऊंगा और आपको क्या-क्या तैयार करना वो भी बताऊंगा, सॉल्यूशंस के साथ बताऊंगा। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखना और ये वीडियो अभी तक किसी ने नहीं बनाया होगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना और शुरू से लास्ट तक देखना। जो यूपी बोर्ड से हैं तो आप लोग शुरू से लास्ट तक वीडियो जरूर ही देखना। क्या लिखा है प्रश्न नंबर पहला, क्या है यहाँ पर, बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं। क्या है, बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं। आपको बताना है जो बाबू गुलाब राय हैं ये किस युग के लेखक हैं। तो कौन से युग के लेखक हैं, तो इसमें देखो द्विवेदी युग के लेखक हैं। जो बाबू गुलाब राय हैं ये द्विवेदी युग के लेखक हैं। आपको जो मालूम हो कमेंट में ज़रूर बताना। उसके बाद में चलते हैं अगला क्वेश्चन क्या है, चिंतामणि किस विधा की रचना है। जो चिंतामणि है ये किस विधा की रचना है, निबंध विधा है कि कविता है कि कहानी है कि नाटक है।
तो चिंतामणि है ये क्या है? निबंध एक, या और इनके लेखक कौन से हैं? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। उसके बाद में चलते अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर तीसरा, ये आपको ओ एम आर सीट में आपको भरना होगा। किसमें? ओ एम आर सीट में आपको ये सभी क्वेश्चन भरने होंगे। आपको टिक नहीं, आपको कॉपी में नहीं इनको लिखना है। ये बीस क्वेश्चन होंगे, ये ओ एम आर सीट में आपको भरना होगा। गबन किसकी रचना है? तो ये प्रेमचंद्र, मुंशी प्रेमचंद की रचना है। जो गबन है ये मुंशी प्रेमचंद की रचना है। उसके बाद में चलते अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या है? यहाँ पर अगला क्वेश्चन है शुक्ल युग की समायुध, मतलब ये मतलब कब तक ये रहा है, जो शुक्ल युग है ये कब ते कब से और कब तक रहा है। तो जो शुक्ल युग है ये कब से और कब तक रहा है, तो चौथे का राइट आंसर दूसरा हो जाएगा। ये यहाँ पर 1919 से 1938 तक ये शुक्ल युग रहा है। उसके बाद में चलते अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर क्या लिखा, नीड़ का निर्माण फिर फिर विधा के का मतलब कौन सी रचना है। इसमें देखो जीवनी है कि यहाँ पर आत्मकथा है कि रेखा चरित्र है, रेखा चित्र है कि साक्षात्कार या भेंट वार्ता है। तो इसके कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आत्मकथा हो जाएगा। कौन सा? आत्मकथा। उसके बाद में चलते अगले, प्रिय प्रवास किस युग की ये रचना है। जो प्रिय प्रवास है ये किस युग की रचना है? तो ये किस युग की रचना आप लोग कमेंट में जरूर बताना। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? पहला, ये द्विवेदी युग की रचना है। जो प्रिय प्रवास है ये द्विवेदी युग की रचना है। और उसके बाद में चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। मधुशाला किसकी रचना है? जो मधुशाला है ये किसकी रचना है आपको कमेंट में बताना है, जो मालूम हो। जो मधुशाला ये किसकी रचना है? तो ये जो सातवां का आंसर कौन सा हो जाएगा? तीसरा, हरिवंश राय बच्चन की मधुशाला ये रचना है। उसके बाद में अगले चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भारत भारती किसकी रचना है? जो भारत भारती है ये किसकी रचना? आठवें का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? दूसरा, मैथिली शरण गुप्त की है ये, मतलब भारत भारती किसकी रचना है? तो मैथिली शरण गुप्त की है। उसके बाद में चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आधुनिक काल कब से कब तक है? तो इसका राइट आंसर बहुत ही सिंपल सा है। देखो सब अलग अलग लिखा है इसमें। देखो 1643 ईस्वी से 1843 ईस्वी तक लिखा है, इसमें भी तक लिखा है, इसमें भी तक लिखा। आधुनिक का मतलब होता है कि जब से शुरू हुआ और अभी तक चला आ रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रश्न नंबर मतलब ये क्वेश्चन नंबर पहला वाला राइट आंसर हो जाएगा 1843 से और अब तक। समझ में आया? उसके बाद में चलते अगले, मतिराम किस युग के लेखक हैं? जो मतिराम हैं ये किस युग के लेखक हैं? तो ये रीतिकाल के लेखक हैं। और जो बिहारी लाल हैं वो भी क्या हैं? वो भी ये रीतिकाल के ही लेखक हैं। आप लोग कमेंट में जरूर बताना जो मालूम हो। उसके बाद में चलते अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर? ग्यारहवां, हास्य रस का स्थायी भाव। जो आपके रस, छंद, अलंकार, उपसर्ग, प्रत्यय, समास, ये सभी क्या है? ये सभी अब बहुविकल्पी प्रश्नों में आएंगे और ये अब सभी एक एक नंबर के ही पूछे जाएंगे। तो हास्य रस का स्थायी भाव हास है और करुण रस का स्थायी भाव शोक होता है। करुण रस का स्थायी भाव शोक होता है और हास्य रस का स्थायी भाव हास होता है। समझ में आया? उसके बाद में सोहत ओढ़े पीठ पर श्याम सलोने गात मनोनील मन शैल पर आतप प्रयोग प्रकाश।
तो इसमें कौन सा राइट आंसर, इसका कौन सा राइट आंसर है, इसमें बताना है आपको कौन सा अलंकार है। तो आपके जो क्लास टेंथ में तीन ही रस हैं, उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, उत्प्रेक्षा अलंकार। इसमें क्या है, इसमें देखो जो मनो है ये वाचक शब्द है उत्प्रेक्षा अलंकार का, तो इसका राइट आंसर उत्प्रेक्षा अलंकार ही हो जाएगा। उसके बाद में रोला छंद में कुल कितने चरण हैं, तो इसमें देखो चार चरण होते हैं, वैसे तो इसके आठ चरण होते हैं। जो रोला छंद होता है इसके आठ चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में इसमें चौबीस चौबीस मात्राएं होती हैं, लेकिन इसका राइट आंसर चार ही हो जाएगा। उसके बाद में अगले चलते आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। जो देखो उपसर्ग का मतलब होता है किसी शब्द के पहले, मतलब किसी शब्द के आखिरी में आपको जोड़ना होता है। जैसे आ है, आ में कर्षण जोड़ दिया गया तो आकर्षण बन गया, समझ में आया। प्रत्यय का मतलब होता है कि किसी शब्द के आखिरी में जोड़ना। जैसे महत्व, तो मैं क्या आपको तो जैसे तो दिया है तो मैं आपको मह जो जोड़ दिया गया, मह जोड़ दिया गया तो यहाँ पर महत्व बन जाता है। उसी प्रकार इसमें क्या है, ये उपसर्ग है, उपसर्ग आपको यहाँ पर शब्द के पहले ही जोड़ना पड़ता है। उसके बाद में अगले चलते हैं, यहाँ पर प्रत्यय के कितने भेद हैं, तो प्रत्यय के दो ही भेद हैं। कौन कौन से हैं, ये दो भेद हैं, इसके कौन से दो भेद हैं, समझ में आया। उसके बाद में चलते हैं पीताम्बर में कौन सा समास है, आपको कमेंट में बताना इसका राइट आंसर कौन सा है। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, जो पीला है अंबर, जिसका अर्थात इसमें कर्मधारय समास हो जाएगा। कौन सा कर्मधारय, डाउट है आप लोग कमेंट में जरूर बताना, या बहुव्रीहि समास भी हो सकता है। लेकिन आपके क्लास टेंथ में दो ही समास हैं, द्विगु और द्वंद्व। ये मॉडल पेपर ऐसा बना दिया गया, लेकिन आपके ये कोई नहीं आएंगे, आपके केवल द्विगु और द्वंद्व ही समास आपके बोर्ड एग्जाम में आएंगे। उसके बाद में आंसू का जो होगा तत्सम रूप कौन सा होगा, तो अश्रु होगा आंसू का तत्सम रूप, समझ में आया। उसके बाद में चलते अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, यण संधि का सूत्र क्या है, तो यण संधि का सूत्र क्या है यहाँ पर, इको यणच, ये यण संधि का सूत्र है, समझ में आया। जो इको यणच है ये यण संधि का सूत्र है। और आपके क्लास टेंथ में केवल यण ही संधि आपको पढ़ना है, बाकी कोई नहीं संधि पढ़नी है, समझ में आया। उसके बाद में फलस्य शब्द का वचन एवं विभक्ति आपको बताना है। ये सभी जो रस, छंद, अलंकार, ये सभी समास और ये जो संधियां हैं और विभक्ति हैं, शब्द रूप हैं, ये सभी अब एक एक नंबर के पूछे जाएंगे। और ये इसमें देखो बहुविकल्पी प्रश्नों में आएंगे, ओ एम आर सीट में आपको ये देखने को मिलेगा। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, जो फलस्य है यह षष्ठी विभक्ति और एक वचन है, षष्ठी विभक्ति और एक वचन, समझ में आया। उसके बाद में अपठत है, धातु का वचन आपको बताना है और रूप बत-, मतलब पुरुष आपको बताना है, इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा। अपठत जो धातु है का वचन और रूप आपको बताना है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, प्रथम पुरुष और एक वचन है अपठत में, समझ में आया। उसके बाद में ये देखो आपके बीस इसमें प्रश्न होंगे, ये सभी आपके आएंगे, ओ एम आर सीट में आपको भरना होगा, ये आपको कॉपी में नहीं लिखना होगा। यहाँ पर देख लीजिए सिंपली से खुद लिखा हुआ है कि ये जो होगा ये ओ एम आर सीट में आपको भरना होगा और ये यूपी बोर्ड द्वारा जारी किया गया है। उसके बाद में चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर खंड बा में क्या है, खंड बा में चलते हैं। आपको ध्यान से वीडियो को देखना, अभी बहुत चीज़ आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें भी बताऊंगा। तो खंड बा होगा, प्रश्न नंबर पहला होगा, इसमें आपको पहले की तरह होगा, ये आपको गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्न होंगे, आपको छः नंबर के पूछे जाएंगे। इसमें देखो ये रेखांकित अंश की व्याख्या करना होगा, संदर्भ लिखना होगा, दो पूछे जाएंगे अथवा करके आते हैं, इनमें से आपको एक ही लिखना होता है। समझ में आया। उसके बाद में इसी प्रकार से इसमें जो पद्य में होगा, पद्यांश में भी होगा, आपको ये पैराग्राफ को पढ़ना है, उसके बाद में आपको आंसर देना है। और पहले इसमें देखो काव्य सौंदर्य ये सभी पूछा जाता था, लेकिन अब इसमें प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें देखो प्रश्न पूछे जाएंगे, उपर्युक्त गद्यांश पद्यांश का आपको संदर्भ लिखना होगा। उसके बाद में जो रेखांकित अंश है इसकी व्याख्या करना है, जो यहाँ पर ये लाइन खिंची हुई है यहाँ तक, इन्हीं की आपको केवल व्याख्या करना है, आपको पूरे पैसेज की व्याख्या नहीं करना है। उसके बाद में उपर्युक्त पंक्तियों में आपको बताना है अलंकार कौन सा है, ऐसे आपके बोर्ड एग्जाम में ये पूछेगा, आपको बताना है कि अलंकार कौन सा है, तो ऐसे ही आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा। पहले एकदम अलग तरीके से आता था, इसमें दो पूछे जाएंगे अथवा करके आपको एक ही लिखना होगा, चाहे ये वाला करें चाहे ये वाला करें। समझ में आया। उसके बाद में चलते अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, इसमें संस्कृत गद्यांश पूछा जाएगा और ये अब पाँच नंबर का पूछा जाएगा। पहले ये चार नंबर का पूछा जाता था और श्लोक संगम साथ में था और यहाँ पर और ये गद्यांश था, लेकिन अब ये अलग अलग हो गए। पाँच नंबर के अथवा करके दो पूछे जाएंगे, इनमें से आपको एक ही लिखना होगा, चाहे ये करें चाहे ये। संस्कृत में संदर्भ लिखना होगा और अनुवाद ही करना होगा। उसके बाद में प्रश्न नंबर जो चौथा होगा, इसमें आपको श्लोक पूछा जाएगा, दो होंगे और इनमें से आपको एक ही का आंसर देना है, मतलब संदर्भ लिखना है और हिंदी में अनुवाद करना है, मतलब ये अलग अलग हो गए। और आपको दो श्लोक याद कर लेने हैं। देखो इस तरह से आपको श्लोक इसमें मिल जाएंगे, आपको इसमें संदर्भ लिखना होगा, अलग से होगा और उसके बाद में इसका अनुवाद भी करना होगा। उसके बाद में प्रश्न नंबर जो पांचवा होगा, ये क्या होगा, जो पांचवा होगा ये खंड काव्य है। क्या है ये, खंड काव्य है। क्या है ये, खंड काव्य है। ये आपको अपने ज़िले वाइज होता है, किसी के ज़िले वाइज में, जैसे यहाँ पर मुक्तिदूत, जैसे यहाँ पर रामपुर में है, तो कोई के ज़िले में जवाहर ज्योति जवाहर खंड काव्य होगा, तो अपने अपने ज़िले वाइज होते हैं, तो आप लोग देख लीजिए और कॉलेज में भी पूछ लीजिए ये आपके। और ये तीन नंबर का पूछा जाएगा। तो समझ में आए, ये सारे बहुत सारे बच्चे इसको छोड़ देते हैं। और हमारे चैनल पर इस पर सभी पर वीडियो पड़े हुए हैं, तो विजिट करके देख सकते हैं। और टारगेट है 95%, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। उसके बाद में छठा क्वेश्चन का का पूछा जाएगा, दिए गए लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय लिखिए तथा उनकी एक रचना का नाम लिखना होगा। और ये अब पाँच नंबर का पूछा जाएगा। पहले ये यहाँ पर तीन नंबर का पूछा जाता था, अब ये पाँच नंबर का पूछा जाएगा। इनमें से आपको एक ही लिखना होगा और इस पर सभी पर हमारे चैनल पर वीडियो पड़े हुए हैं तो विजिट करके देख सकते हैं। उसके बाद में इसी में छठे के खा में पूछा जाएगा कवि के जीवन परिचय, और इनमें से आपको एक ही लिखना होगा, ये भी पाँच नंबर के पूछे जाएंगे। और ये सभी इंपॉर्टेंट हैं तो आप लोग अच्छी तरीके से तैयार कर लो। सभी पर वीडियो पड़े हुए हैं तो विजिट करके देख सकते हैं। उसके बाद में अगले चलते हैं यहाँ पर सातवें क्वेश्चन की ओर। इसमें क्या पूछा जाएगा, इसमें ये पूछा जाता है कि इसमें लिखा अपनी पाठ्य पुस्तक में दिए गए कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। आपको एक श्लोक लिखना होगा जो दो नंबर का आपको बोर्ड एग्जाम में पूछेगा। उसके बाद में यहाँ पर निम्नलिखित लेखकों में से किसी दो प्रश्नों के आपको उत्तर देना है। चार हैं, इनमें से आपको दो के ही आपको उत्तर देने हैं और ये दो दो नंबर के दो क्वेश्चन होंगे और ये चार नंबर के होंगे। समझ में आया? तो आपका पेपर जो सेम ऐसे ही पैटर्न पर आएगा। उसके बाद में नौवां क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, इसमें पूछा गया आपको निबंध लिखने को आता है और इनमें चारों में से एक का ही आपको निबंध लिखना है और ये अब नौ नंबर का पूछेगा। और ये आखिरी प्रश्न है जो यहाँ पर एक से लगाकर और नौ तक ये आपको कॉपी में लिखना होगा। और जो एक से बीस तक थे, मतलब जो खंड आ था उसमें आपको ओ एम आर सीट में आपको भरना होगा। जो आपका पेपर सभी विषयों के ओ एम आर सीट पर आएंगे तो आप लोग ऐसे ही अच्छी तरीके से तैयारी करिए और जैसा पेपर मैंने बताया सेम ऐसे ही आएगा। और जो कमेंट में बताना तो इसको हल करके कॉपी में दिखाऊंगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। और जो चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपको क्लास टेंथ से रिलेटेड ऐसे ही वीडियो मिलेंगे। जय हिंद, मिलते हैं अगले वीडियो में।